Hello friends, this is Rani Gupta and welcome back to Civil Adda247। देखिए यहाँ पे हम लोगों ने जो एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी घटनाचक्र विशेषांक है उसके हम लोगों ने पार्ट 19 तक कवर कर लिए हैं, जिसमें हम लोगों ने लगभग 30 और 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर अप किया है। क्लियर है? और ये इसका आज पार्ट 20 है, इसमें भी हम 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखने वाले हैं, उसका डिस्कशन करने वाले हैं। क्लियर है? तो यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं पार्ट 20। देखिए जो पहला क्वेश्चन है, भारत का सबसे पहला जैविक खेती पर आधारित राज्य कौन सा है? ठीक है, ऑप्शन देखिए मध्य प्रदेश, केरला, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, एमपीपीएससी 2018 का क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सिक्किम। ठीक है ना, पहला जैविक आधारित क्या है, जैविक खेती पर पूर्ण रूप से जैविक खेती वाला राज्य है सिक्किम। अच्छा, जैविक खेती होती क्या है? तो जो जैविक खेती है, जैविक खेती वो एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि खेती की एक विधि होती है जैविक खेती, जिसमें हम लोग जो संश्लेषित जो बनाए जाते हैं कीटनाशक या फिर कंपोस्ट जो बनाए जाते हैं उनका उपयोग बिल्कुल भी नहीं करते अथवा बहुत न्यूनतम मात्रा में करते हैं। ठीक है ना, बहुत ही कम मात्रा में उनका उपयोग करते हैं। बल्कि अगर हम बात करें कि अगर हमें भूमि की उर्वरा शक्ति बढ़ाना है या कृषि का प्रोडक्शन बढ़ाना है, उसकी क्वालिटी क्वांटिटी में इम्प्रूवमेंट लाना है, तो हम इस चीज़ के लिए जितना भी जैविक, जितना भी हम हरी खाद का उपयोग करते हैं, इन सब के उपयोग से जितना भी हम प्रोडक्शन बना, बढ़ाते हैं और अपनी क्वालिटी बढ़ाते हैं, तो इसे हम पूर्ण रूप से क्या बोलते हैं, जैविक खेती। ठीक है, कंपोस्ट में कंपोस्ट का उपयोग करते हैं, हरी खाद का उपयोग करते हैं, जो भी ये फल फूल जो भी इसके अवशेष बचते हैं, ठीक है ना, भोज्य पदार्थों के मतलब भोज्य पदार्थ का मतलब ये कि जो भी आपके सब्जियां वगैरह होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, इन सब के जो छिलके बचते हैं और पेड़ पौधों के जो अवशेष बचते हैं, उन सबसे हम हरी खाद का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो इसे हम जैविक खेती कहते हैं। और सिक्किम इसका पहला राज्य है जिसे पूर्ण रूप से जैविक खेती पर आधारित राज्य होने का दर्जा प्राप्त है। कब प्राप्त हुआ था इसे ये? 2016 में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, भारत में जैविक खेती के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए कथन नंबर पहला देखिए, जैविक उत्पादन के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम एनपीओपी केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के मार्गदर्शन और निर्देश के अधीन कार्य करता है। नहीं, ये कथन गलत है, क्योंकि यहाँ पे जो राष्ट्रीय जैविक उत्पादन के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम मतलब एनपीओपी जो है वो ग्रामीण विकास मंत्रालय के अधीन कार्य नहीं करता। ठीक है, वो किसके अधीन कार्य करता है? तो जो आपका वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय है उसके अधीन काम करता है वो। ठीक है ना, ध्यान रखिएगा, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अधीन काम करता है एनपीओपी। यहाँ पे मैं थोड़ा सा लिख देती हूँ इसको, वाणिज्य वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, ठीक है। तो पहला कथन क्या हो जाएगा यहाँ पे? गलत हो जाएगा। नेक्स्ट कथन देखते हैं। एनपीओपी के क्रियान्वयन के लिए कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण अर्थात एपीईडीए, देखिए एपीईडीए का फुल फॉर्म क्या है? The agriculture and processed food products export development authority, ठीक है। तो ये अथॉरिटी जो है सचिवालय के रूप में कार्य करती है, बिल्कुल कार्य करती है। और ए पी ई डी ए इसका गठन कब हुआ था? 1985 में, ध्यान रखिएगा इसे। किसके रूप में कार्य करती है ये? सचिवालय के रूप में। कब? जब एनपीओपी का क्रियान्वयन करना होता है, इसका क्रियान्वयन करना होता है। ये एक राष्ट्रीय कार्यक्रम है जैविक उत्पादन के लिए एनपीओपी। तो इसके क्रियान्वयन के लिए एपीडीए जो अथॉरिटी है, प्राधिकरण है, वो सचिवालय के रूप में कार्य करता है। और इसका गठन कब हुआ था? 1985 में। तो ये कथन क्या हो जाएगा यहाँ पे? सही हो जाएगा। तीसरा देखिए, सिक्किम भारत का पहला पूरी तरह से जैविक राज्य बन गया है। अभी मैंने पिछले इसमें स्लाइड में आपको बताया, तो ये भी कथन क्या है? सही है। कब बना था ये? 2016 में। क्लियर है? और एनपीओपी का फुल फॉर्म क्या होता है? National programme for organic production. ये देखिए, ऑर्गेनिक प्रोडक्शन के लिए नेशनल प्रोग्राम, क्लियर है, राष्ट्रीय कार्यक्रम है ऑर्गेनिक प्रोडक्शन के लिए, जिसका कौन से, जो कौन से मंत्रालय के अधीन काम करता है? वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अधीन काम करता है। और इसके क्रियान्वयन के लिए एपीडीए जो अथॉरिटी है वो सचिवालय के रूप में कार्य करती है, जिसका गठन 1985 में हुआ था। वहीं सिक्किम राज्य भारत का पूर्ण रूप से जैविक राज्य बनने वाला पहला राज्य है, जिसे 2016 में इसका दर्जा इसे दिया गया था। क्लियर है? तो यहाँ पे देखिए कथन नंबर दो और कथन नंबर तीन क्या है? बिल्कुल सही है। पहला कथन यहाँ पे गलत है। तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। नाभिकीय शक्ति परियोजनाओं के अंतर्गत पर्यावरणीय प्रभाव जिनका अध्ययन किया जाना और हल निकाला जाना है वे हैं। मतलब कौन से पर्यावरणीय प्रभाव ऐसे हैं जो नाभिकीय परि नाभिकीय शक्ति परियोजनाओं से प्रभावित हो सकते हैं, तो ये क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पे जो नाभिकीय शक्ति परियोजना है उन उसके अंतर्गत अगर हम बात करें तो परमाणु ऊर्जा संयंत्र हम स्थापित करते हैं। इन नाभिकीय शक्ति परियोजनाओं में क्या होता है, यही तो होता है कि वहाँ पे जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र होते हैं वो स्थापित किए जाते हैं। तो जब उनकी स्थापना होती है तो जितने भी रेडियोधर्मी तत्व हैं, जो भी एलिमेंट्स हैं या फिर रेडियोधर्मी जो किरणें होती हैं उनका रिसाव होता है, ठीक है, इमिट होती हैं वो, तो उनके रिसाव से वायु प्रभावित होती है, मृदा और जल प्रभावित होता है। बिल्कुल, तो यहाँ पे पर्यावरण ऐसे कौन से प्रभाव हैं तो ये पूछ रहा है, तो ये प्रभावित होते हैं। उनके अलावा जो पेड़ पौधे हैं, जीव जंतु हैं, उन सबको हानि होती है, क्षति पहुँचती है, और जो रेडियोधर्मी अपशिष्ट है उसका निस्तारण जरूरी होता है, ठीक है, जिनका अध्ययन किया जाना और हल निकाला जाना जरूरी है, तो उनका निस्तारण आवश्यक हो जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं।
भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें भूतापीय ऊर्जा स्रोत नहीं है? ठीक है, भूतापीय ऊर्जा स्रोत नहीं है। तो ऑप्शन देखिए, गोदावरी डेल्टा, गंगा डेल्टा, हिमालय या पश्चिमी तट। देखिए, भूतापीय ऊर्जा होती क्या है? तो जो पृथ्वी की भूपर्पटी है, पृथ्वी का जो सबसे ऊपरी जो एरिया है भूपर्पटी वाला, वहाँ पर जितना भी उष्ण जल से प्राप्त होने वाली ऊर्जा है, मतलब जितना भी गर्म जल है, उससे जो एनर्जी प्राप्त होती है और उस एनर्जी का उपयोग मानव अपने विभिन्न कार्यों के लिए करता है, उसे हम भूतापीय ऊर्जा कहते हैं, ठीक है ना। भूमि की जो, भूमि में जो भी गर्म जल का स्रोत है, जितना भी उष्ण जल है, उससे हमें जो एनर्जी प्राप्त होती है उसका यूज कौन करता है? मनुष्य करता है अपने विभिन्न कार्यों के लिए, उसे ही हम क्या बोलते हैं? भूतापीय ऊर्जा, ठीक है ना। और भूतापीय ऊर्जा के जो स्रोत हैं हमारे यहाँ पे, मतलब भारत में आप कह सकते हैं, तो सबसे पहले तो हिमालय, यहाँ पे आप देख लीजिए सबसे पहला क्या है? हिमालय, तो यहाँ पे हिमालय भी हो जाएगा। उसके बाद खंभात बेसिन, ठीक है, खंभात बेसिन है। उसके अलावा सोनाटा, सोनाटा आप याद कर सकते हैं, S O S O N A T A, Sonata, ठीक है। सो से हो जाएगा सोन नदी, एन ए से हो जाएगा नर्मदा नदी और टी ए से हो जाएगा तापी नदी या ताप्ती नदी, ठीक है। तो ये भी क्या है, एक स्रोत है भूतापीय ऊर्जा का पृथ्वी में, ठीक है। तो हिमालय हो गया आपका, सोनाटा हो गया, पश्चिमी घाट हो गया, पश्चिमी घाट हो गया, गोदावरी बेसिन हो गया आपका। इसके अलावा गोदावरी बेसिन के अलावा और भी हैं, जैसे आपका महानदी बेसिन हो गया, तो ये सब क्या है, इसके भूतापीय ऊर्जा के स्रोत हैं। लेकिन यहाँ पे गंगा डेल्टा भूतापीय ऊर्जा का स्रोत नहीं है, ठीक है ना। गंगा डेल्टा भूतापीय ऊर्जा का स्रोत नहीं है। तो इस अकॉर्डिंग इस प्रश्न का उत्तर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है। भूतापीय ऊर्जा का स्रोत कौन सा नहीं है, गंगा डेल्टा। और कौन से स्रोत हैं, एक बार और याद कर लीजिए आप। तो सबसे पहले गोदावरी डेल्टा, महानदी डेल्टा या महानदी बेसिन, पश्चिमी तट या पश्चिमी घाट, हिमालय, खंबात बेसिन और सोनाटा। सोनाटा में आपका सोन, नर्मदा और ताप्ती, ठीक है ना। तो ये तीनों आप याद रखिएगा इन, इन्हें, और गंगा डेल्टा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पे कुछ खन आ, कुछ बातें हैं आपकी, यहाँ पे उनसे सुमेलित करना है। देखिए जब हम खनिज की बात करते हैं, अच्छे से देखिए इधर साइड आपका खनिज, सौर ऊर्जा, बायोगैस और वन अपरोपण, मतलब खनिज क्या है, क्या वो समाप्त होंगे, नहीं समाप्त होंगे, या वर्षा में सहायक होते हैं अथवा मीथेन कार्बन डाइऑक्साइड के परिप्रेक्ष्य में इसे देखते हैं, तो इन्हें आपको सुमेलित करना है। देखिए पहले में देखिए जब हम खनिज की बात करते हैं तो खनिज क्या है, समय के साथ वो क्या हो जाएँगे, समाप्त हो जाएँगे, हो जाएँगे ना। क्या खनिज असमाप्त हो, होने योग्य है? नहीं। या मीथेन से कोई संबंध है या वर्षा से, तो इसमें राइट क्या हो जाएगा, ए का थर्ड। सौर ऊर्जा की बात करते हैं तो सौर ऊर्जा क्या है, स्रोत है।
ऊर्जा का एक स्रोत है, है ना, मतलब सूर्य से जो प्राप्त होती है, तो वो क्या है, हमें सूर्य से प्राप्त होती है ऊर्जा, तो वो क्या होगी, असमाप्त होने योग्य है, मतलब उसका समाप्त होना मतलब समाप्त तो होगी नहीं वो, ठीक है ना। तो यहाँ पे बी का हो जाएगा आपका फोर्थ। बायोगैस की बात करें तो बायोगैस का जो मुख्य अंश है, हमने पिछले वीडियो में आपको बताया था, उसका मुख्य अंश क्या होता है बायोगैस का, C H four plus carbon dioxide, ठीक है, मतलब इसे हम मार्स गैस भी कहते हैं बायोगैस को। तो इसका प्रमुख स्रोत क्या है, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पे देखिए सी का आपका सेकंड हो जाएगा और वन अपरोपण मतलब वन से आप जितना भी क्या करेंगे, वन का उन्मूलन करेंगे, अपरोपण करेंगे, उससे क्या होगा, वर्षा में कमी आती जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one three one three four two one. आप देखिए यहाँ पे three four two one, right answer क्या है आपका, ए। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, मानव जनित पर्यावरणीय प्रदूषण कहलाते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो मानव जनित पर्यावरणीय प्रदूषण है, मतलब मान, मानवीय क्रियाएँ जितनी भी होती हैं और उनके द्वारा पर्यावरण में डाला गया जो भी रासायनिक या जैविक कचरा है, पर्यावरण को जो प्रदूषित करता है, ऐसा कचरा जो मानव जनित प्रक्रियाओं के फलस्वरूप पर्यावरण को प्रदूषित करता है, उन्हें हम एंथ्रोपोजन, एंथ्रोपोजेनिक प्रदूषक कहते हैं, ठीक है ना। पॉल्यूटेंट्स, ऐसे पॉल्यूटेंट्स जो जैविक कचरे या रासायनिक कचरे के रूप में पर्यावरण को प्रदूषित करते हैं और वे मानवीय क्रियाओं द्वारा जनित होते हैं, ठीक है। तो हम उन्हें क्या बोलते हैं, एंथ्रोपोजेनिक प्रदूषक। और इस प्रदूषण को किसकी श्रेणी में रखा जाता है, एंथ्रोपोजेनिक प्रदूषण की श्रेणी में रखा जाता है। क्लियर है। अच्छा, जो एंथ्रोपोजेनिक प्रदूषण है ना, इनका या तो अपघटन नहीं होता या फिर इनका जो हमारे प्रकृति में जो डिकम्पोजर उपस्थित हैं अभी वर्तमान में, तो इनके द्वारा जो अपघटन होता है इनका वो बहुत ही धीरे-धीरे होता है, बहुत ही धीरे-धीरे, ठीक है। तो इस प्रकार से ऐसे प्रदूषकों का नियंत्रण या इन्हें नियंत्रित कर पाना क्या होता है, बहुत ही कठिन होता है। तो मतलब ये बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं एनवायरनमेंट के लिए। क्लियर है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखते हैं, जैव विघटित प्रदूषक हैं। अब ये जैव विघटित प्रदूषक क्या होते हैं, तो ऐसे पॉल्यूटेंट्स या ऐसे प्रदूषक जो सूक्ष्म जीवों जीवों जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जो बैक्टीरिया, ये सब जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, तो इनके द्वारा समय के साथ-साथ प्रकृति में बहुत ही छोटे तत्वों में या बहुत सरल तत्वों में विघटित कर दिए जाते हैं। जैसे हम बताएँ कि कोई मान लीजिए कुछ उदाहरण है, कुछ प्रदूषक हैं, थोड़ी देर के लिए समझिएगा, जो घरेलू अपशिष्ट निकलता है, सब्जियों का छिकला निकलता है या फिर मलमूत्र है, वाहित मल है, ठीक है। तो इन सब अपशिष्टों का, इन सब प्रदूषकों का जो प्रकृति में हमारे यहाँ माइक्रो ऑर्गेनिज्म अभी हैं, जैसे बैक्टीरिया है ना, या फंजाई, ये छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म सूक्ष्म जीव, इनके द्वारा क्या कर दिया जाता है, इन प्रदूषकों का अपघटन कर दिया जाता है, इन्हें इन बड़े भागों को बहुत ही छोटे-छोटे भागों में तोड़ दिया जाता है तो ये क्या होते हैं, इन, इन अपघटन, इनका अपघटन एक बहुत ही बहुत सरल तरीके से हो जाता है, जिससे हमारा जो प्रकृति है उसमें पर्यावरण को प्रदूषण, उसमें पर्यावरण के प्रदूषण को नियंत्रित किया जा सकता है, ठीक है। तो ऐसे प्रदूषक क्या कहलाते हैं, जैव विघटित प्रदूषक, जिनका विघटन आसानी से डिकम्पोजर के माध्यम से किया जा सकता है। अब इनके उदाहरण क्या है, जैसे हम बात करें जैव विघटित प्रदूषक, तो इनके उदाहरण क्या है, जैसे आपका घरेलू अपशिष्ट जो सब्जियों के या फलों के छिकले होते हैं, इसके अलावा मलमूत्र, वाहित मल, ये सब क्या है, ये सब जैव विघटित प्रदूषक है, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंग इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी वाहित मल, ठीक है ना। वाहित मल क्या है, एक जैव विघटित प्रदूषक है, लेकिन यहाँ पे एस्बेस्टॉस, प्लास्टिक या पारा क्या है, ये जैव विघटित प्रदूषक के अंतर्गत नहीं आते। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन जैव अपघटनीय प्रदूषक है। देखिए यहाँ पे रिपीटेड क्वेश्चन है, ये मेंस 2016 यूपीपीएससीएस का है। तो जैव अपघटनीय प्रदूषक क्या होते हैं, ऐसे प्रदूषक जिनका माइक्रो ऑर्गेनिज्म मतलब सूक्ष्म जीवों द्वारा पूर्ण रूप से विघटन किया जा सकता है, जैव अपघटनीय प्रदूषक कहलाते हैं, ठीक है। और ये किसके लिए, जो हमारा एनवायरनमेंट है, जो हमारा इकोसिस्टम है, उन सब के लिए क्या होते हैं, उपयोगी होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आप सीवेज कह सकते हैं, कागज, लकड़ी या घरेलू अपशिष्ट, वाहित मल, ये सब क्या है आपके जैव अपघटनीय प्रदूषक हैं। देखिए तो यहाँ पे सीवेज जो है ऑप्शन इसका ए राइट आंसर है। यहाँ पे प्लास्टिक गलत है, एस्बेस्टॉस भी नहीं होगा और पॉलीथीन का तो होता ही नहीं है यहाँ पे अपघटन। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जीव निम्नीकरण है, निम्नीकरणीय, जैव निम्नीकरणीय है, ठीक है। तो यहाँ देखिए वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा या जैविक जो प्रोसेस होती है उसके द्वारा अपघटित हो जाते हैं, जैव निम्नीकरण कहलाते हैं, ठीक है। ऐसे पदार्थ जो एक वही है आपका बता रहा है जो पिछले आपने स्लाइड में देखा कि ऐसे पदार्थ जो जैविक प्रोसेस द्वारा अपघटन, जिनका अपघटन हो जाता है वो क्या कहलाते हैं, जैव निम्नीकरण कहलाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पॉलीथीन का तो अपघटन होता नहीं है, प्लास्टिक का भी नहीं होता और पारा या मरकरी का भी नहीं होता है, रबर का कुछ मात्रा में हो जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। अच्छा, रबड़ भी दो प्रकार की होती है, एक प्राकृतिक होती है, ठीक है, और एक मानव द्वारा निर्मित होती है जिसे हम कृत्रिम बोलते हैं। तो ये जो नेचुरल होती है तो इसका तो अपघटन पूर्ण रूप से हो जाता है, ह्यूमन का कम मात्रा में होता है, मतलब जो कृत्रिम होती है उसे उसका कम मात्रा में होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, कोयला, पेट्रोल, डीजल आदि का दहन मूल स्रोत क्या है, ठीक है। मतलब मूल स्रोत ये है, इसका मतलब ये है कि कौन सा प्रदूषण है जो इनके दहन से ज्यादा, मतलब ज्यादा रूप से इससे इनसे प्रभावित होता है, ठीक है। अगर हम बात करें कि ऐसे कणिकीय पदार्थ या ऐसे विषाक्त गैस जो निश्चित अनुपात में वायुमंडल में या प्राकृतिक कारणों से या मानवीय कारणों से छोड़े जाते हैं या फिर उनका अनुपात बढ़ता है, ठीक है। और इससे क्या होता है, यदि यदि वो प्राकृतिक रूप से बढ़ते हैं अवांछनीय कारक या फिर मानव निर्मित जो होता है क्रियाएं होती हैं उनसे बढ़ते हैं, तो उनका एक जब निश्चित अनुपात वायु मतलब वातावरण में बढ़ता है तो इनसे क्या होता है, वातावरण प्रदूषित होता है और इसमें अवांछनीय रूप से परिवर्तन हो जाता है। तो हम इसे क्या बोलते हैं, वायु प्रदूषण कहते हैं। और जब कोयला जलता है या पेट्रोल का दहन होता है, डीजल का दहन होता है, तो इनसे मुख्य रूप से कौन सी गैस निकलती है, कार्बन निकलता है, नाइट्रोजन, और इन मतलब इन दोनों के ही क्या निकलते हैं, ऑक्साइड निकलते हैं, कार्बन और नाइट्रोजन के ऑक्साइड। आप कार्बन डाइऑक्साइड कह सकते हैं, नाइट्रस ऑक्साइड कह सकते हैं, ठीक है ना। और ये क्या है, वायु प्रदूषण का एक प्रमुख कारण होता है। तो यहाँ पे देखिए कोयला, पेट्रोल और इन सब का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी हो जाएगा, वायु प्रदूषण। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश रासायनिक धूम्र कोहरे के बनने के समय निम्न में से कौन सा एक उत्पन्न होता है। देखिए जो प्रकाश रासायनिक धूम्र कोहरा है या इसे हम स्मॉग कहते हैं, S M O G smog. इसको हम जब तोड़ते हैं तो इसका दो भागों में टूटता है, एक होता है smoke, S M O K E smoke, और एक होता है fog, F O G fog. तो इनके मिलने से ये बना हुआ है प्रकाश रासायनिक धूम्र कोहरा, ठीक है। और ये जो प्रकाश रासायनिक धूम्र कोहरा है ये वायु प्रदूषण की एक फेज होती है, एक अवस्था होती है। जब जो इंडस्ट्रियल एरिया होते हैं, जहाँ पे इंडस्ट्रीज होती हैं, गाड़ियाँ होती हैं, और इन सबसे जब धुआँ निकलता है उसमें नाइट्रस नाइट्रोजन के ऑक्साइड मतलब नाइट्रोजन ऑक्साइड और जो सूर्य प्रकाश में जो हाइड्रोकार्बन के साथ अभिक्रिया करते हैं, ये जब सूर्य प्रकाश होता है उसमें हाइड्रोकार्बन होता है तो उसके साथ अभिक्रिया करते हैं और कई सारे सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स को जन्म देते हैं ये, ठीक है ना। सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स का मतलब ये है जैसे ओजोन, ओजोन सिंह फर्स्ट हमारा जो प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स है वो नहीं है, ओजोन का निर्माण होता है जब ऑक्सीजन ऑक्साइड के साथ क्रिया करती है, मतलब ऑक्सीजन के एक अणु के साथ क्रिया करती है तब ये ओजोन का निर्माण करती है। तो ऐसे पॉल्यूटेंट्स क्या कहलाते हैं, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स, जो दो या दो से अधिक अभिक्रिया के माध्यम से बनते हैं। तो जैसे आपका इंडस्ट्रीज हो गई, गाड़ियाँ हो गई, और उनसे जब आपका जो नाइट्रोजन ऑक्साइड निकलती है या नाइट्रोजन डाइऑक्साइड निकलती है और सूर्य के प्रकाश से जब हाइड्रोकार्बन आता है तो इनके साथ अभिक्रिया करके वो क्या निर्माण करती है, किसका, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स का, ठीक है ना। जैसे पेन आपने सुना होगा, पेरोक्सी एसिटिल नाइट्रेट है ना, फॉर्मेल्डिहाइड, तो ये सब क्या है आपका सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स है। तो यही पूछ रहा है कि बनने के समय कौन सा एक उत्पन्न होता है, मतलब कौन सा इसमें सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स उत्पन्न होता है। हाइड्रोकार्बन तो प्राइमरी है, सूर्य की किरणों से आता है ये। नाइट्रोजन ऑक्साइड भी प्राइमरी है क्योंकि ये गाड़ियों से निकलता है, इंडस्ट्रीज से निकलता है। मीथेन भी क्या है, प्राइमरी है, लेकिन ओजोन का निर्माण होता है तो ये क्या हो जाएगी आपकी सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स, ठीक है ना। तो प्रकाश रासायनिक धूम्र कोहरे जब बनता है तो एक अभिक्रिया होती है जिसमें दो यहाँ पे भाग लेते हैं, दो पार्ट यहाँ पे पार्टिसिपेंट होते हैं और सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स का निर्माण करते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, धुआँ धुआँ में आँखों को प्रभावित करने वाला कौन सा शक्तिशाली उत्तेज्य होता है? ठीक है तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन आपका देखिए ozone, sulphur dioxide, carbon dioxide या पैरा पेरोक्सी एसिटाइल नाइट्रेट। तो जो पेरोक्सी एसिटाइल नाइट्रेट है ना, वो फोटोकेमिकल स्मॉग में उपस्थित एक सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स होता है। ठीक है, काहे में उपस्थित होता है? मतलब ये फोटोकेमिकल स्मॉग में उपस्थित होता है और ये आँखों में जलन जलन मतलब उत्तेजना पैदा करता है, जलन करता है, ठीक है ना, और एक प्रकार से उसे क्या करता है, प्रभावी करता है। तो पेरोक्सी एसिटाइल नाइट्रेट एक सेकेंडरी पॉल्यूटेंट से, ये भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, सामान्य परिस्थितियों में वातावरण में प्रदूषण उत्पन्न करने वाली गैस है। ये देखिए सामान्य परिस्थितियों की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो नॉर्मली आप देखिए जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ना, वो प्राइमरी वायु प्रदूषक है, एयर पॉल्यूटेंट्स है। ये कलरलेस होती है या हाईली पॉइजनस बोल ही सकते हैं इसको। और इसकी जो 90 परसेंट मात्रा है वो प्राकृतिक स्रोतों से आती है और बाकी की 10 परसेंट किससे, ईंधन, जैसे जब कोयला जलाते हैं या जो वाहन चलाते हैं तो इन सबसे प्रभावित होती है। मतलब एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि जो कार्बन मोनोऑक्साइड है उसका लगभग 90 परसेंट भाग जो है वो प्राकृतिक सोर्स से आता है और मात्र 10 प्रतिशत ही मनुष्य द्वारा ये क्या होती है, रिलीज होती है। ठीक है ना, तो ध्यान रखिएगा। और सबसे ज्यादा सामान्य परिस्थितियों में, क्योंकि ये मेन गाड़ियों के जलने से, कोयले के जलने से जो वाहन है इन सबसे मिलती है। तो जो कार्बन मोनोऑक्साइड है उसका उत्सर्जन अगर हम बात करें तो 50 प्रतिशत ऑटोमोबाइल से निकलता है। इसके अलावा जो सिगरेट लोग पीते हैं उसके धुएँ में भी यही उपस्थित होती है कार्बन मोनोऑक्साइड, है ना। वायुमंडल में रहती कम समय के लिए है ये, क्योंकि इसका ऑक्सीकरण हो जाता है, CO2 बन जाती है ये। जब ऑक्सीजन से क्रिया करती है तो क्या बन जाती है, CO2 बन जाती है ये। ठीक है, तो ये क्या है, CO क्या है, प्राइमरी प्रदूषक है, लेकिन CO2 क्या है, सेकेंडरी प्रदूषक है। क्लियर है? तो सबसे ज्यादा उस उत्पादन किसका होता है सामान्य परिस्थितियों में, कार्बन मोनोऑक्साइड का। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए CO। Next देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक द्वितीयक प्रदूषक नहीं है, मतलब सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स नहीं है। ठीक है, अच्छा अभी हमने बताया कि वे वायु प्रदूषक क्या होते हैं, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट, समझिएगा। देखिए ऐसे प्रदूषक या वायु प्रदूषक जो सीधे वायु में मिलते हैं, मतलब ऐसे एयर पॉल्यूटेंट्स जो पॉल्यूटेंट स्रोत से सीधे वायु में जाकर मिल जाते हैं, उसे हम प्राइमरी प्रदूषक कह कहते हैं। जैसे अभी हमने देखा सीओ, कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। इसके अलावा CO2, क्योंकि जब मनुष्य गैस छोड़ता है CO2 के रूप में तो ये डायरेक्ट जाकर मिल जाती है, ठीक है, सांस के माध्यम से जब इसे वो करता है, रिलीज करता है। कार्बन मोनोऑक्साइड स्वचालित वाहनों से निकली, उसके अलावा जो इंडस्ट्रियल एरिया है वहाँ से आपको ये दिख मतलब मिलती है। उसके अलावा जब सिगरेट पीता है तो वो भी डायरेक्ट जाकर मिल जाती है। इसके अलावा SO2, तो ये सब क्या होते हैं, प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स होते हैं, मतलब प्राइमरी एयर पॉल्यूटेंट्स होते हैं। लेकिन ऐसे एयर पॉल्यूटेंट्स जो प्राइमरी वायु प्रदूषक या स, आ, मतलब आ, और इसके द्वारा जो वात, वातावरण में जो पदार्थों की उपस्थिति है वो दोनों जब क्रिया करते हैं और जिस भी प्रोडक्ट का निर्माण करते हैं, जिस भी गैस का निर्माण करते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं? सेकेंडरी सेकेंडरी एयर पॉल्यूटेंट्स, ठीक है ना। तो याद रखिएगा इसमें ये हो जाएगा। अच्छा, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स का भी हमने बताया था ओजोन ओ थ्री, क्योंकि वो ऑक्सीजन और आपका एक अणु से जब क्रिया करती है तो ये ओ थ्री बनाती है। पेरोक्सी एसिटिल नाइट्रेट इसके पहले हमने आपको बताया। इसके अलावा पी ए एन भी बोलते हैं, पैन, पेरोक्सी, हाँ यही होता है पेरोक्सी एसिटिल नाइट्रेट, इसे हम पी एन कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए पी एन क्या है, सेकेंडरी है। उसके अलावा देखिए यहाँ पे स्मॉग क्या है, ये भी सेकेंडरी है क्योंकि स्मॉग और फॉग दोनों से मिलकर बनता है ये, तो स्मॉग कहलाता है। फिर आप देखिए यहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड जो है, यहाँ पे ये भी क्या है, सल्फर डाइऑक्साइड हो गया आपका, और आपका नाइट्रोजन के ऑक्साइड हो गए, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गए, ये सब क्या होते हैं आपके प्राइमरी प्रदूषक। लेकिन ओजोन क्या है, सेकेंडरी है। तो इसने क्वेश्चन ये पूछा है कि द्वितीयक प्रदूषक नहीं है, तो इसको इसके अकॉर्डिंग इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है ना। देखिए sulphur dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide, ये सब क्या होते हैं, प्राइमरी एयर पॉल्यूटेंट्स होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन द्वितीयक प्रदूषक है। देखिए सेकेंडरी कौन सा है, तो अभी आपने देखा यहाँ पे स्मॉग क्या था, सेकेंडरी ही था, जिसमें हम स्मोक और आपका फॉग, ठीक है, दोनों को मिलाकर, तो ये क्या था, एक सेकेंडरी था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसके अलावा देखिए कार्बन डाइऑक्साइड प्राइमरी था, आपने देखा था, डायरेक्ट जाकर के वायु में मिल जाती है। कार्बन मोनोऑक्साइड डायरेक्ट मिल जाती है, फ्लाई एस है ना, कोयले के जलने से जब ये प्राप्त होता है तो सीधे जाकर वायु में मिल जाता है। तो ये सब क्या है, प्राइमरी एयर पॉल्यूटेंट्स। नेक्स्ट देखते हैं, अधूरे प्रज्वलन के कारण मोटर कार और सिगरेट से निकलने वाली रंगहीन गैस है, ठीक है। जब भी मोटर कार या सिगरेट का जो प्रज्वलन होता है और, और अधूरा प्रज्वलन होता है तो इसके कारण जो गैस निकलती है वो रंगहीन होती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है, ठीक है। अच्छा, ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है जो अधूरे प्रज्वलन के कारण रिलीज होती है, तो जब ये मनुष्य के जब मनुष्य इसके संपर्क में आता है तो मनुष्य का जो ब्लड है, रक्त है, उसमें हीमोग्लोबिन एचबी इसके साथ क्या कर लेती है, ये क्रिया कर लेती है, कौन सी, कार्बन मोनोऑक्साइड, और एक स्थायी यौगिक का निर्माण करती है। जब ये क्रिया करती है और जो इसमें यहाँ पे जो यौगिक बनता है वो हीमोग्लोबिन को या वो ऑक्सीजन को टिश्यू तक नहीं पहुँचने देता है, ठीक है। और ये क्या हो जाता है, मानव के लिए अत्यंत हानिकारक होता है। तो ये एक प्रकार से क्या होती है, मनुष्य के लिए बहुत हानिकारक होती है। जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो इनसे क्या करना चाहिए, मनुष्य को इसके संपर्क में आने से बचना चाहिए, कार्बन मोनोऑक्साइड के। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, मोटर वाहन से निकलने वाली निम्न में से कौन सी एक प्रमुख प्रदूषक गैस है? ठीक है, तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन देख लीजिए, carbon dioxide, carbon monoxide, marsh gas या नाइट्रोजन ऑक्साइड। अब देखिए यहाँ पे मोटर वाहन से निकलने वाली, इसके पहले भी स्लाइड में हमने बताया कि मोटर वाहन का जब यहाँ पे अधूरा प्रज्वलन होता है तो कौन सी गैस रिलीज होती है? कार्बन मोनोऑक्साइड। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट देखते हैं, वाहनों में पेट्रोल के जलने से निम्न धातु, देखिए यहाँ पे धातु एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं, वायु को प्रदूषित करती है। अभी अगर गैस की बात करते हैं तो कौन सी हो जाती है? कार्बन मोनोऑक्साइड। लेकिन जब धातु की बात करते हैं तो देखिए जो वाहनों में पेट्रोल जलता है तो यहाँ पे लेड धातु का उत्सर्जन होता है। किसका? पीबी। इसका जो फॉर्मूला है वो क्या है? पीबी, लेड। ठीक है ना। लेड धातु का क्या होता है? उत्सर्जन होता है और वायु को क्या करती है? ये प्रदूषित करती है। जब इंजन में जो नॉकिंग होती है ना, रोकने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, या रिफाइनरी वगैरह टेक्निक में इसके लिए पेट्रोल में जो लेड है ये डालने की जब मतलब अभी क्या चल रहा है, जो टेक्निक, जो रिफाइनरी मतलब परियोधन परिशोधनशाला है, वहाँ पे तकनीकी के रूप में इसे डाला जाता था, लेकिन अभी इस पे क्या हो गया है, अ, समाप्त हो गया है, मतलब इस पे रोक लग चुकी है। क्यों? क्योंकि एक प्रमुख एयर पॉल्यूटेंट्स है जो बहुत ही ज़्यादा गंभीर परिणाम देता है। ठीक है, बच्चों के अगर बात करें तो बच्चों का ये दिमाग अविकसित करता है, उसका विकास क्या हो जाता है, रुक जाता है, जिसे हम I L I Q बोलते हैं, बुद्धि लब्धि, है ना। तो वो क्या होता है, घटाता है। उसके अलावा जो वयस्क होते हैं या जो बुजुर्ग होते हैं उसमें श्वसन संबंधी समस्याएँ लेकर आता है पीबी। तो दो क्वेश्चन आप याद रखिएगा। वायु प्रदूषक के समय मोटर वाहन में जब भी, मोटर वाहन में जब भी अधूरा प्रज्वलन होता है तो उसके द्वारा गैस कौन सी रिलीज होती है? सीओ। और धातु कौन सी रिलीज होती है? लेड। क्लियर है? तो ये दोनों आप चीजें याद रखिएगा इसमें, दोनों क्वेश्चन। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषक ऑक्सीजन की अपेक्षा अधिक शीघ्रता से रक्त के हीमोग्लोबिन में घुल जाता है? अब देखिए यहाँ पे एक और यहाँ पे आपका थोड़ी देर पहले हमने आपको स्लाइड में बताया था कि जब भी मोटर वाहन का अधूरा प्रज्वलन होता है या कार वगैरह का अधूरा प्रज्वलन होता है कोयले का, तो उससे कौन सी गैस रिलीज होती है? कार्बन मोनोऑक्साइड। और जब ये मनुष्य के ब्लड में जाकर मिलती है हीमोग्लोबिन में, तो यहाँ पर एक स्थायी यौगिक का निर्माण करती है और ये जो कंपोनेंट है वो मनुष्य के जो ऑक्सीजन वगैरह है, O2 है, वो मनुष्य के टिश्यू में या ऊतक में नहीं पहुँचने देता है। ठीक है, तो इससे क्या हो जाता है, जो हृदय संबंधी समस्याएँ हैं वो उत्पन्न होती हैं। तो यही क्वेश्चन पूछ रहा है कि ऑक्सीजन की अपेक्षा अपेक्षा शीघ्रता से रक्त के हीमोग्लोबिन ग्लोबिन में कौन सी गैस घुल जाती है? तो इसका राइट आंसर है Option C, carbon monoxide. Clear है? यदि कभी ऐसा अलग से भी साइंस में क्वेश्चन आ जाए कि कौन सी गैस है, क्योंकि O2 क्या होती है, शीघ्रता से हीमोग्लोबिन के साथ क्रिया कर लेती है और टिश्यू तक पहुँच जाता है, लेकिन O2 की अपेक्षा और अधिक शीघ्रता से रक्त में कौन सी गैस घुलती है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड। क्लियर है? यहाँ पे जो ऑक्सीजन की तुलना में करीब ये 250 से 300 गुना अधिक तेजी से घुल जाती है वहाँ पर, है ना। सांस लेने में कठिनाई होती है, घुटन होती है और मृत्यु तक हो जाती है इसमें। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषक सर्वाधिक हानिकारक है? ऐसा कौन सा वायु प्रदूषक है जो सबसे ज्यादा हानिकारक है? तो अभी आपने देख ही लिया यहाँ पे कि ओजोन इतना हानिकारक नहीं है, स्किन को ये इफेक्ट करता है, एयर पॉल्यूटेंट्स, है ना। हाइड्रोजन सल्फाइड और कार्बन डाइऑक्साइड भी नहीं है, क्योंकि ये पौधे क्या करते हैं, इसका पौधों के लिए लाभदायक होती है तो अधिक मात्रा में उसे ले लेते हैं, ठीक है। तो इतना हानिकारक नहीं, लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो मनुष्य के लिए और प्लांट्स के लिए, सभी के लिए क्या है, हानिकारक है। और एक और बात है, जो कार्बन मोनोऑक्साइड है उसका 90% भाग प्रा-, जो प्राकृतिक सोर्स है ना उनसे रिलीज होता है, मात्र 10% ये क्या है, मनुष्य द्वारा संपर्क में आती है, मनुष्यों के द्वारा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, carbon monoxide. Next देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक वायु प्रदूषक गैस है और जीवाश्म ईंधन के ज्वलन स्वरूप उत्पन्न होती है? जीवाश्म ईंधन जब जलता है तो उसके फलस्वरूप कौन सी गैस क्या होती है, उत्पन्न होती है? हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन नहीं उपस्थित होती। यहाँ पे अगर हम प्रश्न के अंतर्गत देखें तो यहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जब जीवाश्म ईंधन जलता है तो वहाँ पे CO2 भी रिलीज होती है, ठीक है, CO2 भी क्या होती है, रिलीज होती है, लेकिन यहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड चूंकि ऑप्शन में है तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखते हैं, फ्लाई एस एक प्रदूषक दहन उत्पाद है, ठीक है, और ये जब कोयला जलता है ना तो ये फ्लाई एस जो राख प्राप्त होती है उसकी आ, मतलब वो क्वेश्चन है, जलाने से मतलब किसके जलाने से ये प्राप्त होता है। तो देखिए जो फ्लाई एस है, जब वो कोयला मतलब जो पत्थर का कोयला होता है, देखिए यहाँ पे लकड़ी का कोयला भी है, चारकोल वगैरह, लेकिन जब ये पत्थर का कोयला दहन होता है ना तब फ्लाई एस जो उपस्थित होती है, ठीक है। और इसमें जो कण होते हैं वो धुएँ के साथ क्या हो जाते हैं, हवा में चले जाते हैं या तैर जाते हैं। क्लियर है। जो कोयला जब कोयला जो ताप विद्युत घर है जब वहाँ से उत्पन्न होता है तो वो जीवाणु के श्वसन के लिए हानिकारक होता है, मतलब उनसे रोग उत्पन्न होते हैं। और क्या होता है, ये जो जो पौधे और पत्तियाँ हैं, तो ये क्या होता है, जब यहाँ पर पत्तियों से और पौधों से क्या हो जाता है, जमा हो जाता है, और जो पत्तियों और मतलब पौधों द्वारा जो फोटोसिंथेसिस की क्रिया होती है ना उसको बाधित करता है। क्लियर है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन देखिए, लकड़ी का भी कोयला है, लेकिन राइट आंसर क्या है आपका, ऑप्शन ए, पत्थर के कोयले का जब दहन होता है तो फ्लाई एस एक एयर पॉल्यूटेंट्स के रूप में एक प्रोडक्ट उत्पाद मतलब यहाँ पे प्रोडक्शन होता है।
और ये जाकर के प्लांट्स की पत्तियों में जाकर जमा हो जाता है। जब प्लांट्स फोटोसिंथेसिस की क्रिया करते हैं तो क्या होता है उनके लिए हानिकारक होता है और उसमें क्या करता है, बैरियर उत्पन्न करता है। एक और क्वेश्चन यहाँ से आपको याद करना है, मतलब उसका समझना है कि इसे रोकने के लिए किसे, जो ये आपका फ्लाई एस का जो जो फ्लाई एस पॉल्यूटेंट्स है, एयर पॉल्यूटेंट्स, इसे रोकने के लिए वर्तमान में इलेक्ट्रोस्टैटिक इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपक या हम इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटे जिसे हम प्रेसिपिटेटर कहते हैं, उसका उपयोग किया जाता है। एक संयंत्र है, ये उपकरण है। तो ये भी आप याद रखिएगा कि फ्लाई एस के द्वारा वातावरण में प्रदूषण को रोकने के लिए या एयर पॉल्यूटेंट्स को रोकने के लिए किस संयंत्र का या उपकरण का उपयोग किया जाता है, तो ध्यान रखिएगा इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपक या इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का कार्य करता है? ठीक है, जैविक सूचक का कौन सा कार्य करता है? तो ऑप्शन देखिए लाइकेन, फर्न, मनी प्लांट या अमरबेल। देखिए जो लाइकेन होते हैं ना, वो पेड़ों की छालों पर उगते हैं। कहाँ पर? जो उनकी छाल होती है, स्टेम वाला जो भाग होता है वहां पर ये उगते हैं और इनका जो निर्माण है वो शैवाल और कवक दोनों के द्वारा होता है। पहले इसका आंसर बता देती हूँ, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए लाइकेन। अच्छा, लाइकेन का ये याद रखना है आपको, ये किसके द्वारा इनका निर्माण होता है, तो ध्यान रखिएगा शैवाल, शैवाल और कवक, ठीक है ना, शैवाल और कवक। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा इन दोनों के द्वारा इनका निर्माण होता है, किनका? लाइकेन का। और ये जब नाइट्रीकरण वाले जो बैक्टीरिया हैं नाइट्रीकरण करते हैं तो भूमि की जो नाइट्रोजन है उसे नाइट्रेट में परिवर्तित कर देते हैं। कौन से? नाइट्रीकरण करने वाले जीवाणु, है ना। और इसे पौधों की जड़ों द्वारा खाद के रूप में ग्रहण कर लेते हैं। तो पौधों के लिए भी क्या है, मतलब पौधों में जो जीवाणु रहते हैं उनको रहने के लिए भोजन देते हैं और ये क्या करते हैं, भोजन मतलब सॉरी उनको रहने के लिए स्थान देते हैं और ये क्या करते हैं, भोजन का निर्माण करते हैं। तो एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि जो लाइकेन है ना वो सहजीविता का प्रभाव उत्पन्न करते हैं, मतलब दोनों के लिए क्या होते हैं, अच्छे होते हैं। वायु प्रदूषण का सबसे अधिक प्रभाव लाइकेन पर पड़ता है क्योंकि ये बहुत ज्यादा संवेदनशील होते हैं ना। और ये क्या करते हैं, ये प्रदूषण के जैविक सूचक का कार्य भी करते हैं। तो इतनी बातें आपको यहाँ से याद रखनी है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन प्रदूषण संकेतक पौधा है? अभी देखिए यहाँ पे क्वेश्चन, यहाँ पे लाइकेन आ गया, लेकिन लाइकेन का निर्माण किससे होता है? शैवाल और कवक दोनों से होता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी लाइकेन। नेक्स्ट देखते हैं, लाइकेन सबसे अच्छे सूचक होते हैं। अभी देखिए वायु प्रदूषण के, जल प्रदूषण के, मृदा प्रदूषण के, ध्वनि प्रदूषण के, पिछले आपको स्लाइड में ये बताया हमने। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए वायु प्रदूषण के, ठीक है ना। बहुत ही निम्न श्रेणी की जो वनस्पतियां होती हैं छोटी छोटी, उनका एक समूह होता है लाइकेन।
है ना? और ये क्या होते हैं, बहुत ही जो आधार, जो बेस होते हैं ना, जो जड़ें होती हैं, वहाँ पर उगते हैं और भोजन देते हैं उन्हें पौधों को, वहीं पौधे क्या करते हैं, इनके लिए रहने के लिए स्थान देते हैं। तो एक प्रकार से क्या करते हैं, ये वातावरण के लिए अच्छे होते हैं, लेकिन वायु प्रदूषण के प्रति ये क्या है, संवेदी होते हैं। इसलिए ज़्यादातर कहाँ पे रहते हैं, जो गाँव ग्रामीण इलाके हैं, जहाँ पर प्लांट्स ज़्यादा हैं, जहाँ पर औद्योगिकरण की कम यहाँ पर संभावना होती है, तो नगर के समीप ये नहीं पाए जाते, है ना। तो ध्यान रखिएगा, वायु प्रदूषण के क्या है, अच्छे सूचक हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन जल प्रदूषक नहीं है? देखिए जल प्रदूषक नहीं है, तो देखिए ऑप्शन सल्फर डाइऑक्साइड, तांबा, जस्ता, निकेल। तो जो सल्फर डाइऑक्साइड है वो क्या है, वायु प्रदूषक है। इसके पहले भी आपने वीडियो में देखा था, जब भी जीवाश्म ईंधन का दहन होता है तो कौन सी गैस रिलीज होती है, सल्फर डाइऑक्साइड होती है। और ये जल से क्रिया करती है तो जल में सल्फ्यूरिक एसिड का जो मिश्रण होता है ना, तो यही बन जाती है। जो जल है, जल में जब ये क्रिया करती है, देखिए जब जीवाश्म ईंधन जलता है, जीवाश्म ईंधन, तो उसमें SO2 gas release होती है, और जब ये जल के साथ क्रिया करती है तो सल्फ्यूरिक एसिड का मिश्रण बनाती है जल में, तो जल को क्या करती है, वो प्रदूषित करती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखते हैं, क्योंकि ये यहाँ पे देखिए जल प्रदूषक नहीं है, वायु प्रदूषक है। नेक्स्ट देखते हैं, भारत का सर्वाधिक प्रदूषित नगर है। देखिए ये 2009 का क्वेश्चन है। भारत का सर्वाधिक प्रदूषित नगर ये उस टाइम पे अंकलेश्वर हुआ करता था, अंकलेश्वर। लेकिन अभी वर्तमान में जो इसकी अभी देखिए लास्ट ईयर 2018 में जब सर्वे हुआ था तो गोंडा जो डिस्ट्रिक्ट है यूपी का वो आया था, और अभी इस बार का देख लीजिएगा आप भारत सर्वे, तो उसमें अभी कुछ अलग ही इसका आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, प्रदूषण युक्त वायुमंडल को निम्न में से किसके द्वारा स्वच्छ किया जाता है? ऑप्शन देखिए, ऑक्सीजन, वर्षा, नाइट्रोजन या हवा। तो देखिए जो वायुमंडल है, जब वहाँ पर प्रदूषण बहुत ज्यादा हो जाता है वायुमंडल में, तो उसे ओस के द्वारा और वर्षा के द्वारा, ठीक है ना, ओस के द्वारा और वर्षा के द्वारा, याद रखिएगा ये दोनों ही बातें, ओस और वर्षा, इन दोनों के द्वारा वायुमंडल को क्या किया जा सकता है, स्वच्छ किया जा सकता है। देखिए ऑप्शन ऑक्सीजन भी दिया है, हवा भी दिया है, नाइट्रोजन है, है ना, वर्षा। तो आप ध्यान रखिए, यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, ओस और वर्षा इन दोनों के द्वारा प्रदूषण युक्त वायुमंडल को स्वच्छ किया जा सकता है। जो भी वहाँ पे धूल हैं, गैसीय अपशिष्ट पदार्थ हैं, या फिर जो भी यहाँ पे और भी पॉल्यूटेंट्स हैं, उनको क्या किया जा सकता है, स्वच्छ किया जा सकता है। लेकिन एक और बात यहाँ पे याद रखिएगा कि ऐसे कण, पॉल्यूटेंट्स के ऐसे कण जिनका व्यास दो माइक्रोन से कम होता है, ऐसे कण जिनका व्यास दो माइक्रोन से कम होता है, उन्हें वर्षा द्वारा स्वच्छ नहीं किया जा सकता। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि दो माइक्रोन से कम है तो वो वर्षा के द्वारा स्वच्छ हो जाएँगे, नहीं, उल्टा है यहाँ पे कि दो माइक्रोन से कम व्यास वाले कणों को वर्षा के द्वारा स्वच्छ नहीं किया जा सकता, इसलिए आपका ये ऑप्शन यहाँ पे देखिए और राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी वर्षा, ठीक है। तो आपको ये भी यहाँ से याद रखना है लाइन कि दो माइक्रोन से जो भी अधिक व्यास वाले कण हैं उन्हें ही वर्षा के द्वारा स्वच्छ किया जाता है और इसके अलावा ओस द्वारा भी वायुमंडल में प्रदूषण को स्वच्छ किया जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, वायु प्रदूषण नियंत्रण हेतु सितंबर 2018 में वायु वी ए वाई यू, ठीक है, वायु एक सिस्टम प्रणाली का शुभारंभ किया गया था, वो कौन से राज्य से किया गया था, ठीक है। अच्छा, जो वायु है ना वी ए आई यू, इसका शुभारंभ दिल्ली में किया गया था। कहाँ पर? दिल्ली में। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। और ये दिल्ली में वायु प्रदूषण का जो स्तर था वो क्या हो रहा था, लगातार बढ़ते जा रहा था। और इसका सबसे ज्यादा बड़ा कारण क्या है, यहाँ पे जो दिल्ली में वायु प्रदूषण बढ़ रहा है वो एस ओ टू और N O two, nitrogen dioxide, ठीक है ना। इनके कारण जो, अ, वहाँ पे पी एम का जो स्तर है वो 10 से पी एम टू पॉइंट फाइव लगातार लगभग बढ़ते ही जा रहा है वो, है ना। 1.5 से 2.5 हो गया है अभी तो, और करंट में ज़्यादा हो गया होगा, 2 साल हो गया है। इसे रोकने के लिए सरकार प्रयास तो कर रही है, लेकिन फिर भी चूंकि पॉपुलेशन वहाँ की डेंसिटी बहुत ज़्यादा है, इस कारण काफ़ी मुश्किल हो रहा है वहाँ पे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दिल्ली से वायु प्रणाली का शुभारंभ किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं, एशियाई भूरा बादल, एशियन ब्राउन क्लाउड 2002 अधिकांशतः फैला था, ठीक है। 2003 का ये क्वेश्चन है, उस टाइम पे करंट में काफी चर्चा में था। तो जो दक्षिण एशिया, अ, के जो, अ, दक्षिण एशिया के जो कंट्री थे वहां पे 2002 के समय ये बहुत ज्यादा वायु प्रदूषण का एक कारण बना था। 2007 में जब इसकी रिपोर्ट आई थी 2007 में, तो ये एशियाई ब्राउन क्लाउड या भूरा बादल प्रदूषण के कारण क्या होता है, ये उत्पन्न होता है, है ना। और जब ये रिपोर्ट आई थी तो उसमें ये पता चला था, उसमें ये सर्वे में पता चला था कि जो वायु प्रदूषण है और उससे जब जो एयर पॉल्यूशन है उससे जो हमारे यहाँ क्लाउड बनता है, बादल जो बनते हैं, उसमें भूरे बादलों की एक परत बन जाती है, है ना। क्या एक जो परत होती है उसमें वो एशियन ब्राउन क्लाउड की बन जाती है। और ये प्रत्येक वर्ष जनवरी से मार्च के महीनों के दौरान क्या करती है, सबसे ज्यादा ये दक्षिण एशिया के क्षेत्रों को प्रभावित करती हैं, ठीक है ना। तो इस रिपोर्ट में ये सब बातें आई थी, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये, फिर भी हमने आपको बता दिया। तो याद रखिएगा कि एशियाई भूरा बादल जो है 2002 उस टाइम पे कहाँ पे, साउथ एशिया के जो कंट्री है उसमें जनवरी से मार्च के महीने में वो देखा जा सकता था। और जो भी क्लाउड बन जाते हैं एयर पॉल्यूशन के कारण, उसकी जो ऊपरी परत होती है वो एशियाई भूरा बादल कहलाती है, ठीक है। तो ये थे आज के महत्वपूर्ण 30 क्वेश्चन। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अधिक से अधिक इसे शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं हम नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू एंड जय हिंद।